रबी का सीजन अपने पीक पर है, जिसके तहत किसानों ने गेहूँ कटाई की तैयारियाँ भी शुरू कर दी है। MSP गारंटी कानून की मांग को लेकर चल रहे किसान आंदोलन और लोकसभा चुनाव 2024 के बीच गेहूँ खरीद के लिए राज्य सरकारों ने विशेष तैयारियाँ की हुई हैं। इन तैयारियों के बीच गेहूँ खरीद का सरकारी फरमान इस बार केंद्रीय खाद्य व उपभोक्ता मंत्रालय ने दिया है। असल में इस बार मंत्रालय ने MSP पर गेहूँ की सरकारी खरीद का लक्ष्य कम कर दिया है। असल में खाद्य सुरक्षा सुनिश्चित करने के लिए केंद्रीय खाद्य व उपभोक्ता मंत्रालय एफसीआई व राज्य सरकारों के सहयोग से पीडीएस के लिए गेहूँ की MSP पर खरीदारी करता है। पिछले साल सरकार ने देश से 341.5 मिलियन टन गेहूँ खरीद का लक्ष्य निर्धारित किया गया था। इस बार देश के सभी राज्यों से 300 से 320 मिलियन टन गेहूँ की खरीदारी का लक्ष्य तय किया है। इस बार भारत में गेहूँ उत्पादन का रिकॉर्ड तोड़ने का अनुमान जारी किया गया है। कृषि संस्थान आईआईडब्ल्यूबीआर की तरफ से जारी किए अग्रिम अनुमान के मुताबिक इस बार देश में गेहूँ का उत्पादन 114 मिलियन टन हो सकता है, जो सर्वकालिक अधिक होगा। वहीं संयुक्त राष्ट्र खाद्य व कृषि संगठन ने दुनिया में गेहूँ के उत्पादन में बढ़ोतरी का अनुमान जारी किया है। इधर अमेरिका का कृषि विभाग ऑस्ट्रेलिया और भारत को छोड़कर कनाडा, रूस, यूक्रेन, यूरोपियन यूनियन में गेहूँ के उत्पादन में गिरावट होने का अनुमान जारी किया है। इस बार गेहूँ खरीद का लक्ष्य कम किया गया है। सरकार की तरफ से ये फैसला तब लिया है जब पिछले दो सालों से लगातार गेहूँ की सरकारी खरीद लक्ष्य पूरा नहीं कर पा रही है, लेकिन इसके बाद भी ये चर्चा है कि गेहूँ के दाम इस बार क्या होंगे। इसको समझने के लिए देश में गेहूँ के उलझे हुए गणित को देखना होगा, जिसे गेहूँ export बैन, गेहूँ की ओपन मार्केट सेल, गेहूँ MSP बोनस की पॉलिटिक्स से समझना होगा। असल में मई 2022 से गेहूँ export पर बैन लगा हुआ है। वहीं इसके बाद भी देश में गेहूँ के दामों में तेजी रही, जिसे नियंत्रित करने के लिए सरकार ने एफसीआई के गोदामों में स्टॉक गेहूँ को ओपन मार्केट में बेचा। वहीं नवंबर 2023 के विधानसभा चुनाव में बीजेपी ने मध्य प्रदेश और राजस्थान में गेहूँ की खरीदी 2700 रुपये क्विंटल में करने का वादा किया था, जिसके बाद अब गेहूँ के MSP पर 125 रुपये बोनस दोनों राज्यों में दिया जा रहा है, जिसके तहत मध्य प्रदेश और राजस्थान में 2400 रुपये क्विंटल पर गेहूँ की सरकारी खरीदारी होगी, जो देश में सबसे अधिक MSP पर गेहूँ की खरीदी के तौर पर रेखांकित किया जा सकता है। ये गेहूँ के दामों में बढ़ोतरी का प्रमुख संकेत है। ऐसी संभावनाएँ हैं कि इससे खुले बाजारों में गेहूँ के दामों में तेजी रहेगी। वहीं चुनाव के बाद रिकॉर्ड उत्पादन की सूरत में गेहूँ export शुरू होने की संभावनाएँ भी जताई जा रही हैं, जो गेहूँ के दाम MSP से अधिक होने की तरफ इशारा कर रहा है।